आच हम बात करेंगे रणिंग स्पाइक्स के जो नेल्स होते हैं यह समॉल साइज है, एक बिक साइज होता है तो यह कहां पर यूज़ होते हैं क्योंकि काफी मुझे कमेंट मेसे याते हैं आफ में वो स्पाइक्स खेयते है, उन के साथ 2 नेल्स मिल जाती है तो काफी लोग पूछते है कि छोटी नेल्स कहाँ पर यूज करें ये जो बडी नेल्स है वो कहाँ पर यूज करें तो हमेशा याद रखिए जो ये छोटी नेल होती है ये संथेटिक ट्रेक के उपर यूज होती है और यह जो उपर का साइज है इसका चूडी के उपर का साइज वो 8 mm होता है चोटी नेल का और बड़ी नेल का उपर का साइज 12 mm होता है और 5 mm इसका थ्रेड साइज होता है तो सबसे पहले हम बात करते हैं यह चोटी नेल संथैटिक ट्रैक के उपर क्यों यूज़ की जाती है तो इसका मेन कारन यह है देखे जो संथैटिक ट्रैक होता है उसकी एक तो मिट्टी से ज्यादा पकड मजबूत होती है और वो थोड़ा hard होता है, मिटी से, तो उसके उपर अगर आप बड़ी नेल पहन कर दोड़ोगे, जब ये जो नेल होती है, ये depth में जाती है, उसके बाद भागते हुए जब आप अपना पैर release करते हो, पैर उठाते हो, ठीक है, तो आपके जो muscles के उपर load पड़ता है, क्यों दूसरी बात ये है, जो छोटी नेल होती है, इसके आगे ये जो पिन होती है, ये बिल्कुल ब्रीक होती है, काफी शार्प होती है, असानी से synthetic track में चली जाती है, अगर बड़ी नेल की बात करें, इसकी जो पिन होती है, ये काफी मोटी होती है, ठीक है, तो ये वर्क भी synthetic संथाटिक ट्रैक के उपर सही नहीं करेगी और अगर ज्यादा गिराई में यह जाएगी जब आप अपना पैरलीज करोगे उतना ही लोड आपके मसल्स के उपर पड़ेगा ठीक है इसलिए संथाटिक ट्रैक के उपर यह जो छोटी नेल है यह वर्क ज्यादा अच्छा करती ह बड़ी नेल्स ज्यादा अच्छा वर्क नहीं करती ठीक है और मसल्स के उपर लोड ज्यादा पड़ता है अब आप हम बात करते हैं के छोटी नेल्स जो मिटी के उपर क्यों नहीं यूज कर सकते मिटी के उपर चोटी नेल इसलिए नहीं यूज होती क्योंकि जब भी आप जब раз-spTON कर मिड़ी के सधियुर्ध सक्ते पाइक जब आहिसे अपना पैर रखते हैं इसाइड रखोटी सफेस्पाइक रिखटेशज सप् видео पिंद और अभी धोटी सभी नेयल ने था भरसेज और तो वहादि कमला कुईनेproblemहार 65 क्योंकि यह काफी depth में चली जाती है तो उसकी वज़ासे काफी depth में चली जाती है जो पकड़ है वो मजबूत बनती है इसलिए बड़ी nail हमेशा मिट्टी के उपर यूज की जाती है और चोटी nail जो है यह synthetic track के उपर यूज की जाती है फर्क इनमें यही है एक तो साइज का फर्क है दूसरा यह जो पिन होती है यह बहुत ब्रीक और शार्प होती है छोटी नेल के जो उपर होती है संथैटिक ट्रैक में असानी से यह अंदर डेफ्ट तक चली जाती है और जब पैर अपना आप रिलीज करते हैं तो ज्यादा लोड नहीं पड़ता मसल के उपर जो यह मोटी नेल है उसका उतना ही लोड पड़ेगा और वर्क भी यह संथैटिक ट्रैक के उपर सही नहीं करती ठीक है इसलिए जब भी आप स्पाइक्स खरीते हैं काफी जो स्पाइक्स होते हैं उनके साथ दोनों मिलती हैं यह चोटी नेल और बड़ी नेल मिल जाती है वो आप अपने ग्राउंड के अकॉर्डिंग उसमें आप फिक्स कर सकते हो ठीक है और आज कल क्या हो रहा है कि का लिए जाते हैं नेल्स पाइक्स के साथ जादा तर छोटी मिल रही हैं बड़ी आने रही तो अगर बड़ी आप नेल खरीडना चाथे आप स्पोर्ट्स की दुकान से क्रीज सकते हैं नहीं आपको ऑन-लाइन मिल जाती है ओन-लाइन आप किसी भी साइट से ले सकते हैं गू शार्प है साइज में यह से ज्यादा बड़ी है ठीक है दोस्तों तो यह जो कारण होता है संथैडिक रेप के ऊपर चोटी नेल का यूज करने का वो मैंने आपको बता दिया बड़ी नेल का आपको बता दिया इसके लाएं अगर आपकी कोई भी क्वेरी है आप मुझे कर सकते हैं आपका रिपलाई में जरूर करूंगा तो बहुत ही जल्दी नई वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए गुडबाई हैव नाइस टेड़